हेलो फ्रेंड्स बेलकम टू माई चैनल सर्दियों में आइस्क्रीम खाने का मज़ा ही अलग है तो आज हम लेकर आई हैं फुरूट आइस्क्रीम तो देखते हैं यहां किस तरीकी से बनाई जाती है मैंने आपे कुछ फुरूट्स लिये हैं जिसमें मैंने केला दौन तरे के अंगूर, संत्रे, स्ट्रोवरी, पत्या, कीबी और एपल लिये हैं और यहां पर मैंने पौमी गिरिनेट लिया है जिसको मैंने चील लिया है और विप क्रीम लिया है जो केक में यूज होती है इसमें मैंने रेड और गिरिन कलर मिला दिया है अब मैंने यहां पर एक कंटे प्रूट्स को अरेंज करेंगे जिससे यहां जब डीमोल होगा तो देखने में काफी सुन्दा लगेगा मैंने आप यह फूर्ट्स ली हैं आपके पाद जो फूर्ट्स एविलेबल हैं आप बहार ले सकते हैं अपनी पसंद से कोई भी फूर्ट्स आप सकते हैं या कोई भी और इस तरीके से चार तरफ कंटेनर के मैं इस तरीके से फूर्ट्स को अरेंज कर दूगी जब यहां डीमोल होगा तो देखना बहुत तेस्सी और बहुत सुन्दा लगेगा और मैंने सारे फूर्ट्स को इस तरीके से अरेंज कर दिया है अच्छे से मैंने इसको फिल कर द के लिए इस किरिम में कलर मिलाया थे हैं अगर आप कलर करना चाहते हैं तो आप इससे गता हैं करा मिलाका रखाता हुआ हम इस तरी किसे पूर करेंगे और इस पर डिजैन बना लेंगी जब यहां कटिंग होगी तो देखने में काफी सुंदर लगेगी टेस्ट में कोई फरक नहीं होगा अब फिर से मैं इस पर यह वाइट केक क्रीम लगा दूगी और इसे उपर तक हम अच्छे से फिल करेंगे और इसके उपर मैं थोड़ी से सुगरवस डाल दूगी जिससे यहां देखने में सुन्दर लगेगी आप इसे चाहें तो रैप कर दूँगी जिससे जो आइस क्रिस्टल है वह इसके उपर नहीं जमेंगे और 6-7 घंटे के लिए या ओवरनाइट हम इसे सेट करने के लिए रख देंगे और मैंने इसे ओवरनाइट सेट किया है और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया इसका कलर आया है जो हमने य जैसे या असानी से डीमोल हो जाएगी अगर आप उसे बाउल में सर्व करते हैं तो यह के लिए रैप आप इसकीप कर सकते हैं और लोकिंग देखिए कितनी बढ़िया इसकी लोकिंग आई है काफी टेस्ट ही हमारी ये बनी है टेस्ट के साथ हैल्दी भी है हमने सिर्फ इ इस विंटर ये रैसिपी बनाईए यकीन मानिए सबको पहुत पसंद आएगी बच्चे बड़े सभी को आप इसे अपनी किटी पार्टी में बना सकते हैं या किसी भी ओकेजिन पर आप इसे बना सकते हैं तो इसे बनाईए इन्जॉय कीजिए और मेरे चैनल को जादर से ज लाइक, शेयर और सबस्क्राइब करना ना भूलिए साथ की साथ बैल आइकन में दबाना ना भूलिए जिससे मेरी रेसिपी के नोटिफेकेशन आपको मिलते रहें और साथ की साथ मुझे फेस्बुक और इंस्ट्रागाम पर फोलो करना भी ना भूलिए थैंक्यू फर